उत्तर प्रदेश के बरेली में शुक्रवार को दिन भर सड़कों पर प्रदर्शन हुआ। शाम साढ़े तीन बजे तक माहौल तनावपूर्ण रहा, लेकिन नियंत्रण में था। इस्लामिया मैदान की ओर से लौट रहे प्रदर्शनकारियों ने श्यामगंज में तोड़फोड़ और पत्थरबाजी की। शुक्रवार दोपहर के बाद लगभग साढ़े तीन बजे बाइक छुए जाने पर प्रदर्शनकारियों की भीड़ ने श्यामगंज में बवाल कर दिया। राहगीरों के साथ मारपीट कर पथराव किया, फूल की ठेली को पटक दिया, एक बाइक और स्कूटी में तोड़फोड़ की। इस दौरान चार लोग घायल भी हुए। मौके पर पहुँची पुलिस ने लाठी पटक कर उपद्रवियों को खदेड़ा। इससे पहले सुबह 11 बजे ही सौदागंज, कुतुब खान, पुराना शहर समेत शहर के अधिकांश स्थानों पर दुकानें बंद हो गई थीं। शाम पाँच बजे इस्लामिया मैदान और श्यामगंज पुल को प्रदर्शनकारियों से खाली कराया गया, तब जाकर लोगों को राहत की सांस मिली। शहर में करीब छह घंटे तक दहशत का माहौल बना रहा और उपद्रवियों के खिलाफ केस दर्ज कराया गया। मौलाना Tauqeer Raza के सामूहिक गिरफ्तारी के ऐलान को लेकर जुमे की नमाज के बाद हजारों की तादाद में लोग इस्लामिया मैदान के आसपास जमा हो गए। काफी देर तक हंगामा और नारेबाजी चलती रही। माहौल उग्र बना रहा। दोपहर करीब पौने चार बजे वहां से लौटने के दौरान श्यामगंज में मौलाना आजाद इंटर कॉलेज के सामने कपिल शर्मा और सागर समीर की बाइक प्रदर्शनकारियों की भीड़ में शामिल एक व्यक्ति ने छू दी, जिसके बाद कहासुनी हो गई। आक्रोशित भीड़ ने दोनों युवकों को पीटना शुरू कर दिया, उन पर पथराव भी किया। दोनों युवक बाइक छोड़कर वहां से भाग निकले। इसके बाद उपद्रवियों ने बाइक तोड़ डाली। आजाद इंटर कॉलेज के अलावा प्रदर्शनकारियों की एक टुकड़ी ने श्यामगंज में फूल विक्रेताओं की दुकान पर हंगामा किया, उनके फूल फेंक दिए। वहां पर एक स्कूटी में तोड़फोड़ कर दुकानदारों से मारपीट की। नाराज दुकानदारों ने शोर मचाया, भीड़ को खदेड़ना शुरू कर दिया। इसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने लाठी चार्ज किया और फिर उपद्रवियों को खदेड़ा। इस कार्रवाई में प्रदर्शनकारियों में से एक दो लोग घायल भी हुए। श्यामगंज में दोनों जगहों पर जहां बवाल हुआ, उससे कुछ दूर पर बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की थी। इसके बाद पुलिसकर्मी बस तमाशा देखते रहे। आजाद इंटर कॉलेज के सामने बवाल के करीब 20 मिनट बाद पुलिस पहुँची। मौलाना Tauqeer Raza के जेल भरो आंदोलन को देखते हुए प्रशासन ने कई एहतियाती कदम बढ़ाए। बरेली में कानून व्यवस्था को बरकरार रखने के लिए सेक्टर जोनल सिस्टम लागू किया गया। संवेदनशील जगहों पर पुलिस बल के साथ सेक्टर और जोनल मजिस्ट्रेट तैनात किए गए। इस कारण शहर के कई बड़े बवाल होने से बचने की सूचना है। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।